थाका नया सेतु नमस्कार आपने सवने नवरात्री ना पावन परवने अनेक अनेक शुब कामनाओं गुजरात के मुख्यमंत्री श्री विजयरुपानी जी उपमुख्यमंत्री श्री नितिन भाय पटेल गुजरात भाजपा प्रदेश अध्यक्ष और साउसद में मेरे साथी श्रीमान सीयार पाटील जी अन्य सभी मंत्री गण, साउसद गण, विधायक गण, मेरे किसान साथियों गुजरात के सभी भाईयों और बहनों नवरात्री के इस पावन परव में मांबे के आशिरवात से आज गुजरात के विकास से जुड़े तीन अहम प्रोजेक्ष के शुरुवात हो रही है आज किसान सुर्योदय योजना, गिरनार रौपवे और देश के बड़े और आधोनिक काडियाक हस्पिटल गुजरात को मिल रहे हैं ये तीनों एक प्रकार से गुजरात की शक्ती, भक्ती और स्वास्थ के प्रतीख है इन सभी के लिए गुजरात के लोगों की बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं बावी और बहनों, गुजरात हमेशा से और साधारन सामर्थ वाले लोगों की भूमी रही है पुज्य बापू और सरदार पटेल से लेकर गुजरात के अनेक सपुतों ने देश को सामाजिक और आर्थिक नेत्रत्व दिया है मुझे खुशी है कि किसान सुर्योदय योजना के माद्यम से गुजरात फिर एक नई पहल के साथ सामने आया है सुजलाम, सुफलाम और सवनी योजना के बाद अब सुर्योदय योजना गुजरात के किसानों के लिए मिल का पत्थर साबित होगी किसान सुर्योदय योजना में सरवोच्य प्रात्मिक्ता गुजरात के किसानों की आवशक्ता को दी गई है बिजली के ख्षेत्रे में बर्सों से गुजरात में जो काम हो रहे थे वो इस योजना का बहुत बड़ा आधार बने हैं एक समय था जब गुजरात में बिजली की बहुत किल्नत रहती थी 24 गंटे बिजली देना बहुत बड़ी चुनोती थी बच्चों की पड़ाई हो, किसानों के लिए सिंचाई हो, उद्योकों के लिए कमाई हो यह सब कुछ इस एक कारण से बहुत प्रभावित होता था ऐसे में बिजली के उत्वादन से लेकर ट्रांस्मिशन तक हर प्रकार की कैपिसिटी तैयार करने के लिए मिशन मोड पर काम किया गया गुजरात देश का पहला राज्य था जिसने सौर उर्जा के लिए एक दसक पहले ही व्यापक नीती बनाई थी जब साल 2010 में पाटन में सोलार पावर प्लांट का उद्गाटन हुआ था तब किसी ने कल्पना भी नहीं कि थी के एक दिन भारत दुनिया को वन सन वन वर्ल्ड वन ग्रीड उसका रास्ता दिखाएगा आज तो भारत सोलर पावर के उत्पादन और उप्योग दोनों के मामले में दुनिया के अग्रणी देशों में हैं बिते छे सालों में देश सौर उर्जा के उत्पादन के मामले में दुनिया में पांचवे नमबर पर पहुँच चुका है और तेजी से आगे बढ़ रहा है भाई और बहनों जो गाउं से नहीं जुड़े हैं खेती से नहीं जुड़े हैं उनमेंसे बहुत कम को ही पता होगा कि किसानों को सिंचाई के लिए जादा तर रात में ही बिजली मिलती है ऐसे में खेत में सिंचाई के समय किसानों को राद भर जागना पड़ता है जुनागर्ट और गीर सोमनाज जैसे इलाकों में जहां से किसान सुर्योदर योजना शुरू हो रही है वहां तो वाइड लाइफ जंगली जानवरों का भी भहुत जादा खत्रा रहता है इसलिए किसान सर्वोदर योजना न सिर्फ राज्य के किसानों को सुरक्षा देगी बल्कि उनके जीवन में नया सवेरा भी लाएगी किसानों को रात के बज़ाए जब सुबह सुर्योदर से लेकर के रात नौ बज़े के दोरान त्री फेज बिजली मिलेगी तो यह नया सवेरा ही तो है मैं गुजरात सरकार को इस बात के लिए भी बढ़ाई दूँगा कि बाकी व्यवस्ताओं को प्रभावित किये बिना ट्रांस्मिशन की बिलकुल नई कैप्रिसिटी तयार करके यह काम किया जा रहा है इस योजना के तहट अगले दो तिन वर्षों में लगभग साड़े तीन हजार सरकीट किलो मिटर नई ट्रांस्मिशन लाइनों को बिशाने का काम किया जाएगा मुझे बताया गया है कि आने वाले कुछ दिनों तक हजार से जादा गाउं में ये योजना लागु भी हो जाएगी इन में भी जादा गाउं आदिवासी बाहुल्य इलाकों में है जब इस योजना का पूरे गुजरात में विस्तार हो जाएगा तो ये लाखों किसानों के जीवन को उनकी रोजमरा की जिन्दगी को पूरी तरह बदल देगी साथियों किसान की आए दो गुनी करने के लिए लागत कम करने के लिए उनकी परेशानी कम करने के लिए बदलते समय के साथ हमें अपने प्रयास बढ़ाने ही रहूंगे किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी देना हो या फिर हजारों किसान उत्पादक संगों का निर्मान सिंचाई की अटकी हुई परियोजनाओं को पूरा करने का काम हो या फिर फसल बीमा योजना में सुधार यूरिया की सत प्रतिशत नीम कोटिंग हो या फिर देश भर के करोडों किसानों को सॉयल हेल्थ कार इसका लक्ष यही है कि देश का एग्रिकल्चर सेक्टर मजबूत हो किसान को खेती करने में मुश्किल न हो इसके लिए निरंतर नहीं नहीं पहल की जा रही है देश में आज अन्न दाता को उर्जा दाता भी बनाने के लिए काम किया जा रहा है कुसूम योजना के तहट किसानों किसान उत्पादक संग एपियोस कोपरेटिवस पंचायतों ऐसे हर संस्थानों को बंजर जमिन पर छोटे छोटे सोलर प्रांट लगाने में सहायता दी जा रही है देश भर के लाखों किसानों के सोलर पंपों को भी ग्रीड से जोड़ा जा रहा है इससे जो बिजनी खेतों में पैदा होगी उसको किसान जरूरत के हिसाब से अपनी सिंचाय के लिए उप्योग कर पाएंगे और अतिरिक्त बिजनी को बेज भी पाएंगे देश भर में करीब साड़े सतर लाख किसान परिवारों को सोलर पंप लगाने में मदद की जा रही है इससे किसानों को सिंचाय की सहुलियत भी मिलेगी और उन्हें अतिरिक्त आए भी हो जाएगी साथियों गुजरात ने तो बिजनी के साथ साथ सींचाय और पीने के पानी के ख्षेत्र में भी शांदार काम किया है इस कारकम में जुड़े हम सभी जानते हैं कि गुजरात में पानी की क्या स्थिती थी बजेट का बहुत बड़ा खर्चा सालों तक पानी के पीछे ही खर्चना पड़ा है ये बहुत लोगों का अंदाज नहीं होगा कि गुजरात पर पानी के पिछे आर्थिक बोज बहुत बड़ा रहता था बीते दो संदसकों के प्रयासों से आज गुजरात के उन जीलों उन गाउं तक भी पानी पहुँच गया है जहां कोई पहले सोज भी नहीं सकता था के जल को गुजरात के सुखागा सेक्टरों तक पहुचा रही नहरों के नेटवर्क को देखते हैं वाटर गीड्स को देखते हैं तो गुजरात के लोगों के प्रयासों पर गर्व होता है गुजरात के करीब 80 प्रतीशत घरों में आज नल से जल पहुँच चुका है इसके हर घर में पाइप से जल पहुंचेगा है। ऐसे में जब आज गुजरात में किसान सर्वोदय योजना शुरू हो रही हैं तो सभी को अपना एक प्राण, एक मंत्र फिर दोहराना है। यह मंत्र है पर ड्रॉप मौर क्रॉप का। जब किसानों को दीन में बिजली मिलेगी तो हमें ज्यादा से ज्यादा पानी बचाने पर भी उत्रा ही चोड़ देना है। वरना ऐसा नहीं हो कि चलो भी बिजली आईए, पानी बहर आए, हम आराम से बैटे हैं, फिर तो गुजरात बरबाद हो जाएगा, पानी खतम हो जाएगा, जिन्द की मुश्किल हो जाएगी। दिन में बिजली मिलने की वज़े से किसानों के लिए भी माइक्रो इरिकेशन की विवस्ताय करना आसान होगा। गुजरात ने माइक्रो इरिकेशन के ख्षेत्र में काफी प्रगति की हैं, टपक सींचाय हो या स्प्रिंकलर हो, किसान सर्वोदय योजना से इसके और विस्तार में मदद मिलेगी। भाई और भेनों, गुजरात में आज सर्वोदय के साथ ही आरोग्यदय भी हो रहा है, ये आरोग्यदय अपने आप में एक नया नजराना है, आज भारत के सबसे बड़े कार्डियार्ट अस्पताल के रूप में युएन मेता इंस्टिटूटर अप कार्डियोलोजी एंड रिसर्स सेंटर का लोकारपण किया गया है, ये देश के उन चुनिंद अस्पतालों में से हैं, जिसमें वर्ल क्लास इंस्पा स्रक्चर भी हैं और उतनी ही आधुनिक हेल्स फैसिलिटी भी हैं, बदलती लाइफ स्टाइल के कारण हाट से जूड़ी समस्या को हम देख रहे दिन और दिन बरती चली जा रही वन चोटे बच्चों में हो रही हैं, ऐसे में ये अस्पताल गुजरात ही नहीं, देश भर के लोगों के लिए बहुत बड़ी सुविदा है, भाई और भेनों, बीते दो दस्वकों में गुजरात ने आरोग्य के एक शेत्र में भी अभू मेडिकल कॉलेज हो या हेल्थ सेंटर्स हो, गाउं गाउं को बहतर स्वास्त सुविदाओं से जोडने का बहुत बड़ा काम किया गया है, बीते छे सालों में देश में स्वास्त सेवा से जुड़ी योजनाएं शुरू हुई हैं, उनका भी लाप गुजरात को मिल रहा है, आईश्यमान भारत योजना के तहट गुजरात के 21 लाख लोगों को मुप्त इलाज मिला है, सस्ती दवाईयां देने वाले सवा 500 से जादा जनवसदी केंद्र गुजरात में खुल चुके हैं, इस में से लगबग 100 करोड रुपिय की बचत गुजरात के सामान्य मरीजों को हुई है, भाईयों और भेनों, आज गुजरात को जो तीसरा उपहार मिला है, उचसे आस्ता और परेटन दोनों ही आपस में जुड़े हुए हैं, गिर्नार परवत पर, मांबे भी विराज्ती हैं, गुरतनाक शिखर भी हैं, गुरुद तात्रे का शिखर भी हैं और जैन मंदीर भी हैं। यहां के हजारों सीधियां चड़कर जो सिखर पर पहुंचता है, वो अदबूत शक्ति और शांति का अनुभव करता है। अब यहां विश्वस्तरिय रोप्वे बनने से सबको सुविधा मिलेगी, सबको दर्शनों का आउसर मिलेगा। अभी तक मंदीर तक जाने में जो पाँच पाँच साथ साथ घंटों का समय जगता था, वो दुरी अब रोप्वे से साथ आठ मिनिट में ही तै हो जाएगी। रोप्वे की सबारी, एडवेंचर को भी बढ़ाएगी, उत्सुकता भी बढ़ाएगी। इस नई सुविधा के बाद, यहां जादा से जादा सरद्धालू आएंगे, जादा परियटक आएंगे। साथियों, आज जिस रोप्वे की शुरुवात हुई हैं, वो गुजरात का चौथा रोप्वे हैं, बनास काठा में, मां अंबा के दर्शन के लिए, पावागड में, सत्पुडा में, तीन और रोप्वे पहले से काम कर रहे हैं। अगर गिनार रोप्वे में रोडे न अटकाए होते, तो यह इतने वर्षों तक अटका नहीं होता, लोगों को, टुरिस्टों को, इसका अलाब बहुत पहले ही मिलने लग गया होता। एक राश्ट्र के रूप में, हमें भी सोचना होगा, कि जब लोगों को इतनी बड़ी सुविधा पहुचाने वाली व्यवस्ताओं का निर्मान, इतने लंबे समय तक अटका रहेगा, तो लोगों का कितना नुक्षान होता है, देश का कितना नुक्षान होता है। अब जब ये गिरनार रौप पे शुरू हो रहा है, तो मुझे खुशी है कि हाँ लोगों को तो सुविधा मिलेगी ही, स्थानिये युवाओं को रोजकार के भी अधिक आउसर मिलेगी। साथियो, दुनिया के बड़े बड़े टूरिस्ट डेस्टिनेशन, आस्था से जुड़े केंद्र, इस बात को स्विकार कर चलते हैं, कि हमारे यहाँ ज़्यादा लोग तभी आएंगे, जब हम टूरिस्टों को आधिनुक सुविधाय देंगे। आज जब टूरिस्ट जहां अभी कहीं जाता है, अपने परिवार के साथ जाता है, उसे इज अफ लिविंग भी चाहिए होती है, इज अफ ट्रावेलिंग भी चाहिए। गुजरात में अनेकों जगह हैं, जिन में भारत ही नहीं, दुनिया का बड़ा टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनने की ख्षमताएं पड़ी हैं, अपार संभावनाएं पड़ी हैं। अगर माता के ही मंदिरों की बात करें, तो भक्तों के लिए गुजरात में पूरा सर्किट है, मैं सब माताओं के स्थानों का उल्लेग नहीं कर रहा हूं, और गुजरात के सभी कोने में इस शक्ति रुपेन माताएं गुजरात को निरंतर आशिरवाद देती हैं। अंबा जी हैं, पावागर तो है ही हैं, चोटिला चामुंडा माता जी हैं, उम्या माता जी हैं, कच्वे मातानों मड़, इतने ही याने अनगिनत हम अनुभव कर सकते हैं कि गुजरात में एक प्रकार के शक्ति का वास हैं। कई प्रसिद्ध मंदीर हैं। आस्था के स्थलों के अलावा भी गुजरात में अनेक जगे हैं, जिनकी ख्षमता यद्भूत हैं। अभी आपने भी देखा हैं कि द्वारका के पास शिवराजपुर समुद्री बीश को अंतर राष्टे पहचान मिली हैं। ब्लू फ्लैग सर्टिपिकेशन मिला हैं। ऐसे स्थलों को विक्षित करने पर वहाँ जादा से जादा परियटक आएंगे और अपने साथ रोजगार के नए आउसर भी लाएंगे। आप देखिए सर्दार साहब को समर्पित स्टेची अफ यूनिटी दुनिया की सबसे उची प्रतिमा अब कितना बड़ा टुरिस्ट एट्रेक्शन बन रही है। जब ये कोरोना शुरू हुआ उससे पहले ही करीब करीब 45 लाग से जादा लोग स्टेची अफ यूनिटी को देखने जा चुके थे। इतने कम समय में 45 लाग लोग बहुत बड़ी बात होती है। अब स्टेची अफ यूनिटी को फिर से खोला गया है। तो ये संख्या फिर तेजी से बढ़ रही है। इसी तरह छोटा सा उदान देता हूं मैं। अमदाबाद में कांकरिया जील। कांकरिया तालाब तक पहुँचने वालों की संख्या एक जमाना था। वहां से कोई गुजरता नहीं था। दूस्ता रास्ता लेता था। उसका थोड़ा सा रिनोवेशन किया। थोड़ा टूरिस्ट को ध्यानवे रक्तर के व्यवस्ताएं खड़ी की। और आज थिती क्या है। वहां पर पहुँचने वालों के संख्या अपसालाना पचरतर लाग तक पहुँच रही है। अकेले अमदाबाद सहर के मद्य में पचरतर लाग मद्यमबर्ग, निम्न मद्यमबर्ग के परिवारों के लिए ये जगा बहुत आकर्शान का कारण बन चुकी है। और अनेक लोगों के रोजी रोटी का कारण भी बनी है। ये सारे परिवर्तन टुरिस्टों की बढ़ती हुई संख्या, स्थानिये लोगों की आए बढ़ाने भी बहुत मद्द करती है। और टुरिजम एक ऐसा क्षेत्र हैं जहां कम से कम पूझी लगती हैं और जादा से जादा लोगों को रोजगार मिलता है। हमारे जो गुजराती साथी और मैं चाहूँगा विश्व भर में फैले हुए गुजराती बंदु भगिनी को मैं आज आगरस से कहना जाता हूँ। गुजरात के ब्रेंड एमेसेडर बनकर आज पूरी दुनिया में गुजरात के लोग छाये हुई है। जब गुजरात अपने यहां नए नए आकरशन का केंद्र बना रहा है, बविश्व भी बनाने वाला है, तो दुनिया भर में फैले हुए हमारे गुज्जू बंदों से मैं कहूँगा, वो हमारे सभी साथी उनकी बातों को पूरी दुनिया में अपने आपी लेकर के चले आएं, दुनिया को आकरशित करें, गुजरात के टूरिस्ट डेस्टिनेशन से परिचित कराएं, हमें इसी को लेकर आगे चलना है, आगे बढ़ना है, एक बार फिर सभी गुजरात के मेरे भाईयों भेनों को इन आधुनिक सुविधाओं के लिए मैं बहुत बहुत बधा आए देता हूं, मां अम्बे के आशिरवात से गुजरात विकास की नई उचाईयों पर पहुँचे, मेरी यही प्रार्थना है, गुजरात स्फस्त रहें, गुजरात ससक्त बने, और मारा गुजरात ना भाईयों बहनों ने एक दिलनी वात करवी छे, और मैं खात्री छे ह यमारी आवातने आप जरूर सत्कार सो अने मने साथ आप सो कोरोना वाइरस छे त्या सुधी सावचेद रहमू खुबज जरूरी छे बे गजनी दूरी खुबज जरूरी माक्स पहरवो पाण एक दम जरूरी साबूती नियमी धाद धोता रहो जा सुधी दवा नहीं त्या सुधी डिलाश नहीं इनी सुबकामनाओं के साथ आपका आभार बहुत बहुत धन्यवाद तो बड़ा प्रधान नरेंद्र मोदी आजे इलो कारपन करिए अलग-अलग त्रोण योजनाओने लेने जने माटे खास तेमने जिशरूबात करी पोताना संभूध धनी गुजराती माँ नवरात्री निशुबेच्चा आपी ने तेमने शरूबात करी अने साथे जनाविव के शक्ती भक्ती अने स्वास्त नी खास ओडख गुजरात माटे योजनाओ बनी रहे श्वे अने तेनू लोकारपन करी ने शुभारंभ कराविव तो साथे साथे महत्वनी वावत एपन तेमने जनावी के हालमा जैरे कोरोना कार चाली रहो छे तेरे कोरोना नी गाइडलाइन नू पालन करे वधु एक वार गुजरातियों ने याद अपाविव के मास्क सोशल डिस्टन्स अने तमाम नियम होजे चे कोरोना ने लगता त अक्षम बने गुजरात महत्वना समाचारों साथे अगरवदी ते पहला हल रुकाईए ब्रेक माजेए